Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Marwari College ranchi BA का फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट के बारे में। अब दोस्तों, प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट में वीडियो आ चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देखो। आर्ट्स के सभी स्ट्रीम का जो फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट है वह आउट हो चुका है। जैसे कि political science, sociology, philosophy, history, economics, सारे डिपार्टमेंट का आ चुका है, even boys and girls section का, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग दोस्तों आपके आर्ट्स का कट ऑफ लिस्ट कितना गया सभी स्ट्रीम का वो देख लेंगे। जैसा कि वन सेकेंड फ्रेंड, यहाँ पे थोड़ा, हाँ ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी स्ट्रीम का यहाँ पे दिया गया है, ओके। अब यहाँ देख सकते हैं इकोनॉमिक्स का है, English, geography, history, political science, Hindi, Nagpuri, Bengali, Kurmali, Kurukh, Mundari, philosophy, sociology, sorry psychology, sociology and Urdu. अब यहाँ दोस्तों मेरिट मतलब जनरल वालों का है, B C one, B C two है, एस सी है, एस टी है, और ई डब्ल्यू एस मतलब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन होता है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए इन और आउट का क्या मतलब हुआ मैं बता दूं। इन का मतलब हुआ दोस्तों जैक बोर्ड वाले, जिन्होंने जैक बोर्ड से, झारखंड बोर्ड से एग्जाम दिया, और आउट बोर्ड का मतलब हुआ C B S E, I C S E या अदर स्टेट बोर्ड वाले, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इकोनॉमिक्स का जो कट ऑफ गया है सिक्सटी सिक्स गया है, इंग्लिश का यहाँ देख सकते हैं, इनकी मैं बात कर रहा हूँ तो सेवेंटी एट गया दोस्तों, वही आउट का मेरिट में एटी फाइव पॉइंट जीरो फाइव गया है, इंग्लिश का नाइन्टी सिक्स पॉइंट जीरो एट गया है। इसी प्रकार से बी सी वन का आप देख सकते हैं इकोनो, इकोनॉमिक्स का सिक्सटी पॉइंट टू जीरो इन का गया है, वही seventy nine point zero zero out का गया है। बी सी टू का दोस्तों इकोनॉमिक्स का फिफ्टी सिक्स पॉइंट एट जीरो गया है, वही इकोनॉमिक्स का आउट का सेवेंटी फोर पॉइंट सिक्स जीरो गया है, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों आप एस टी का देख सकते हैं, इन और आउट इकोनॉमिक्स का forty nine twenty sorry forty nine point two zero and out का फिफ्टी फोर पॉइंट सिक्स जीरो है। इसी प्रकार से आप एस टी का, ई डब्ल्यू एस का, और आप जिस कैटेगरी से हैं और आप किस मतलब मेरिट लिस्ट में हैं, यानी कि आप जनरल से हैं, बी सी वन का आप इन है आउट है, ये सारा आप चेक कर लें, ठीक है। अब यहाँ एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है कि नो एप्लीकेंट या और भी कुछ है क्या, देख लेता हूँ मैं। नो एप्लीकेंट का क्या मतलब हुआ, इस चीज़ को भी आप ध्यान से समझ लें। अब देखिए दोस्तों, सीधा से मैं आपको समझा दूं, ये जैसे कि नागपुरी है या फिर यहाँ पे जहाँ पे कुरुख है, फिलोसफी है, इसमें जो लिस्ट निकाला गया है, जैसे कि मेरिट में यहाँ देख सकते हैं फिलोसफी का फिफ्टी वन पॉइंट फोर जीरो गया, उसके बाद नो अप्लीकेंट है। इसका क्या मतलब है, मतलब कि इसके बाद का जो भी कैटेगरी ने वाले ने, मतलब अदर कैटेगरी वाले ने फॉर्म भरा है तो उनके लिए लिस्ट नहीं निकाला गया, मतलब कि वो उनका लिस्ट में नाम नहीं है, ना ही लिस्ट निकाला गया है, ठीक है। तो ऐसे करके आपको समझना है। होप सो आपको समझ में आ गया होगा कि आपका लिस्ट में कट ऑफ कितना गया है। साथ ही आप अब दोस्तों देखिए गर्ल्स सेक्शन का भी निकल चुका है। गर्ल्स सेक्शन का कैसे देखना है ये भी यहाँ देख सकते हैं। बीए गर्ल्स Section first cut off list for provisional admission okay 2023। तो कट ऑफ आप देख सकते हैं गर्ल्स का बॉयज़ का दोनों का निकल चुका है एंड आपका सभी स्ट्रीम का जो फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट है वो भी आ चुका है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा।